होमीज फाइनली वो मोमेंट आ चुका है जब हमें इन पांच बुड्ढों के बारे में बताया जाएगा और सेवन वॉरलॉर्ड के नकली बच्चे सेराफिम जो रिवील नहीं हुए थे, मोरिया, क्रोकोडाइल एंड डोफ्लेमिंगो, इन्हें भी दिखाया जाएगा। और लास्ट पैनल में जो इंसान है क्या वो शैंक्स का बाप है? और ईमू का डेविल फ्रूट एबिलिटी या कहूँ उसके पावर ब्लैक बियर्ड के यामी यामी नोमी यानी डार्क डार्क फ्रूट जैसे हैं, क्योंकि साबो एक लोगिया यूजर होने के बावजूद ईमू के अटैक से इतना बुरा डैमेज हुआ था कि वो बहुत बुरा इंजर्ड था, वो चल भी नहीं पा रहा है। अब कमेंट में कोई ये मत बोलना कि ईमो ने हाकी यूज की थी और उसे ब्लैक कलर का दिखाया है इसलिए उसकी आर्मामेंट हाकी की ब्लैक कोटिंग नहीं दिख रही थी। सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका One piece की एक और ब्रांड न्यू वीडियो में। तो homies, one piece chapter 1086 का टाइटल द Five Elders होने वाला है और बेसिकली इस चैप्टर में फाइव गोरोसे और उनके वॉरियर टाइटल और उनके नाम रिवील होंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो चैप्टर के स्टार्टिंग में पेंजिया कैसल की तरफ लेके चलते हैं, जहां नेफ्रेटारी कोबरा की डेथ न्यूज रेवरी समिट में आए सभी लोगों को धीरे धीरे पता चलने लगती है, जिसके कारण ईगाराम और चाका थोड़े वॉयलेंट से होने लगते हैं और वीवी भी मिसिंग होती है। तो ईगाराम वीवी को ढूंढ रहा होता है और चाका पेंजिया कैसल के गार्ड से पूछ रहा होता है कि हमारे किंग को क्या हुआ है। उसके नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं वापल और वीवी एजिस किंगडम के शिप के अंदर होते हैं और वापल डेंडन मुशी में बिग न्यूज मॉर्गन से बात करते हुए बताता है कि हम लोग एजिस किंगडम के शिप में हैं और मेरे पास रेवरी की एक ऐसी बड़ी न्यूज है जिससे पूरी दुनिया शॉक्ड हो जाएगी, पर मैं जो न्यूज बता रहा हूँ उसके बदले में तुझे मेरी जान बचाना पड़ेगा। मॉर्गन कहता है ओके, अगर तेरे पास सच में ऐसी कोई न्यूज है तो मैं तुझे बचा लूंगा। तुम लोग एक काम करना, जब मेरी शिप इंटरव्यू के गेटअप में हेडक्वार्टर्स के करीब आएगी तो तुम उसमें हिसाब से चुपके से बैठ जाना। उसके नेक्स्ट सीन में वीवी वापोल से पूछती है, वापोल तूने ऐसा क्या देख लिया जो तू इतना बौखलाया हुआ है? वापोल कहता है आई कांट टेल यू, अगर मैंने तुझे बता दिया तो तू वापस वहां पे चली जाएगी। तो वीवी कहती है तो तुम मुझे एक काम कर, ट्रांसपोंडर स्नेल दे दे, मैं अपने फादर से बात करना चाहती हूँ, वो मेरी चिंता कर रहे होंगे। वापोल कहता है नो, एब्सोल्युटली नो, ये भी तू नहीं कर सकती। वीवी कहती है वाई, मैं क्यों नहीं कर सकती वे? अब भाई यहाँ पर देख रहे हो वापोल की इतनी बुरी फटी हुई है कि वो छोटी सी भी गलती नहीं करना चाहता है, क्योंकि सीपी जीरो के मेंबर वीवी और साबो के पोस्टर लेके उन्हें ढूंढ रहे होते हैं। उसके नेक्स्ट सीन में हमें दिखाते हैं ज्वेलरी बॉनी पेंजिया कैसल से बच के निकल के आ चुकी होती है और वो ताजिने किंगडम की शिप में होती है और अपना साबो ईमू के अटैक से बचते बचाते लुलुसिया किंगडम की शिप में आ जाता है और साबो बहुत बुरा इंजर्ड होता है। साबो लोगिया डेविल फ्रूट यूजर होने के बावजूद अगर इतना बुरा डैमेज हुआ है, इंजर्ड हुआ है, तो इसका एक ही मतलब है, ईमू का डेविल फ्रूट या कहूँ उसके पावर कुछ ब्लैक बियर्ड के डेविल फ्रूट यानी यामी यामी नोमी जैसे हो सकते हैं, क्योंकि साबो एक लोगिया डेविल फ्रूट यूजर है और लोगिया यूजर सिर्फ हाकी से डैमेज हो सकते हैं। और इसके अलावा ब्लैक बियर्ड का डेविल फ्रूट एक लौता ऐसा डेविल फ्रूट है जिससे लोगिया यूजर भी डैमेज हो सकते हैं विदाउट हाकी। और साबो इस पैनल में इतना बुरा इंजर्ड हुआ है ईमू के ब्लैक एरो से, शेडो एरो से, कि वो ठीक से चल भी नहीं पा रहा है। और ईमू ने कोई हाकी वगैरह भी यूज नहीं की है। उसके बाद हम देखते हैं पेंजिया कैसल के अंदर गोरोसे रेवरी के बारे में बात कर रहे होते हैं। उतने में डेंडेन मुशी में ईमू का कॉल आता है और ईमू कहता है वेगापंक ने जो वेपन क्रिएट किया है मदर फ्लेम, मुझे वो यूज करना है कि वो असली है या नहीं, और वेपन टेस्ट करने के बाद डिसाइड करेंगे कि एग हेड का क्या करना है और ये टेस्ट लुलुसिया किंगडम के ऊपर करेंगे। फिर ये गोलू मोलू मूछ वाला गोरोसे कहता है वहाँ पर काफी लोग हैं, सब मारे जाएंगे। उसके बाद ईमू कहता है I don't care, Lulusia kingdom के ऊपर एक्सपेरिमेंट करो क्योंकि वो आइलैंड बहुत पास है। और फिर गोरोसे डिसाइड करते हैं मदर फ्लेम जो वेपन है उसका एक्सपेरिमेंट लुलुसिया के ऊपर होगा और ये सही भी है, वो किंगडम रिबिलियस भी होते जा रहा है और ये सबके लिए बहुत बड़ा उदाहरण बनेगा उन किंगडम्स के लिए, खासकर जो वर्ल्ड गवर्नमेंट को अपोज कर रहे हैं। पर इस वेपन को यूज करने के लिए इसे प्रिपेयर करने में टाइम लगता है। इसके बाद ईमू कहता है मुझे वीवी भी चाहिए। उसके बाद सभी गोरोसे का इंट्रोडक्शन होता है। अब जितने भी गोरोसे हैं उन सभी को टाइटल ऑफ वॉरियर गॉड का टाइटल दिया है और सभी गोरोसे का नाम सोलर सिस्टम के प्लेनेट पर बेस्ड है। और ये वाला गोरोसे सैटर्न पहले ही रिवील हो चुका था। इसका नेम प्लेनेट सैटर्न को रिप्रेजेंट कर रहा है और इसे warrior god of scientific defence का टाइटल दिया गया है। एंड ये ब्लॉन्ड हेयर वाला गोरोसे को वॉरियर गॉड ऑफ एग्रीकल्चर का टाइटल दिया है और इसका नाम है सेंट शेपर्ड जुपिटर और इसका नाम प्लेनेट जुपिटर को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब नेक्स्ट गोरोसे ये वाला जो गांधी जैसा दिखता है, ये गांधी डूड, इसे वॉरियर ऑफ फाइनेंस का टाइटल दिया है और इस गोरोसे का नाम सेंट ईथन बैरन वी नासु जुरो है और इसके नेम में वी नासु प्लेनेट वीनस को रिप्रेजेंट कर रहा है। और ये मूछ वाला जो गोरोसे है इसे warrior god of legal affair का टाइटल दिया है, इंसाफ का देवता बताओ। और इसका नाम सेंट टॉपमैन वेलकरी है और इसके नाम में टॉपमैन वेलकरी का जो वेल है वो प्लेनेट मर्क्यूरी को रिप्रेजेंट कर रहा है। और ये लास्ट गोरोसे, इसका नाम है सेंट मार्कस मार्स और इसका मार्स प्लेनेट मार्स को रिप्रेजेंट कर रहा है और इसे वॉरियर गॉड ऑफ एनवायरनमेंट का टाइटल दिया है। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और मरीन हेडक्वार्टर्स की तरफ लेके चलते हैं, जहां आका इनु को न्यूज आती है ताजिने और एजिस किंगडम में रेबिलियन चल रहा है और ये रेबिलियन शुरू होने का रीजन है रेवोल्यूशनरी आर्मी और मरीन इन रेबिलियन से डील करने के लिए सेराफिम मोरिया क्रोकोडाइल और डोफ्लेमिंगो को लेके जाते हैं। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है साबो की तरफ। साबो ड्रैगन और इवांकोव को पूरी बात बता रहा होता है और साबो कहता है जब मैं लुलुसिया किंगडम में पहुंचा तब जाके मैंने न्यूज में देखा कि मेरे ऊपर नेफ्रेटारी कोबरा की हत्या करने का इल्जाम है, पर मैं सबको सब कुछ क्लियर करना चाह रहा था, बट रेवोल्यूशनरी आर्मी के इन्फ्लुएंस के कारण लोग मुझे एज अ हीरो ट्रीट कर रहे थे। और साबो कहता है जब हम कामाबाका किंगडम में लौट रहे थे लुलुसिया से तब एक ह्यूज शैडो आया था जिसने पूरा लुलुसिया ही खत्म कर दिया। ये सुन के इवांकोव कहती है साबो तूने ईमू नाम के बारे में कुछ कहा था, पर ये स्टोरी सुन के तुझे अजीब लग सकता है, पर 800 ईयर पहले among the creator of the world उनमें एक किंग था सेंट ईमू फ्रॉम नेरोना फैमिली, और दुनिया में एक ऐसी एबिलिटी भी है जो किसी भी मॉर्टल बीइंग को इमॉर्टल बना सकती है। अब भाई यहाँ पर ऑब्वियसली इवांकोव लॉ के डेविल फ्रूट की एबिलिटी की बात कर रही है, क्योंकि ओपी ओपी नोमी एक लौता ऐसा डेविल फ्रूट है जिसका यूजर उसकी एबिलिटी इमॉर्टल यूथ सर्जरी को यूज करके किसी भी मॉर्टल बीइंग को इमॉर्टल बना सकता है। इसके बाद ईवा कहती है एक और चीज साबो, जो तुमने क्लाउड में ब्लैक शेडो देखी थी बहुत बड़ी, वो वेगापंक का कोई डिजाइन किया हुआ वेपन हो सकता है। अब भाई ड्रैगन और वेगापंक अच्छे दोस्त थे पास्ट में, तो ड्रैगन ईवा से कहता है वेगापंक कुछ भी ऐसा मास मर्डरर वेपन नहीं बना सकता। ईवा कहती है तो फिर वो कोई एंशिएंट वेपन होगा, अगर ईमू एंशिएंट पास्ट से अभी तक जिंदा है तो ये पॉसिबल है वो वेपन एंशिएंट वेपन भी जिंदा हो सकते हैं। फिर ड्रैगन कहता है रॉबिन ने भी बताया था एंशिएंट वेपन अभी भी एग्जिस्ट करते हैं। इसके आगे ड्रैगन कहता है अगर एंशिएंट वेपन जैसी टेक्नोलॉजी इनके पास पहले से थी तो वर्ल्ड गवर्नमेंट ने इसका यूज पहले कभी क्यों नहीं किया, अभी यूज क्यों कर रहे हैं ये लोग। उसके बाद हमें सीन में फिर से पेंजे कैसल की तरफ लेके चलते हैं, जहां होली लैंड मैरिजुआ में एक सेलेस्टियल ड्रैगन को मार दिया गया है और बैकग्राउंड में हम देखते हैं मैरिजुआ में फूड की कमी भी होती है। अब भाई यहाँ पर तुम्हें याद होगा इवांकोव की बात सच हो चुकी है कि इन सेलेस्टियल ड्रैगन को अब पता चलेगा कि भूख और गरीबी क्या होती है। पर जो भी हो, जो सेलेस्टियल ड्रैगन मरा है वो अच्छा सेलेस्टियल ड्रैगन था और वो डंकी होटे फैमिली का था और सिर्फ कुछ रेयर लोग होते हैं डंकी होटे फैमिली के जैसे लोग जो अच्छे होते हैं, जैसे डो फ्लेमिंगो का बाप। बट जो सेलेस्टियल ड्रैगन को सेंटेंस टू डेथ दिया है उसका नाम है सेंट डंकी होटे मजोस गार्ड, और जिस पर्सन ने इसे डेथ जजमेंट पास किया है मजोस गार्ड को, वो है सेंट फिगारलैंड गार्लिंग, और ये बंदा होली नाइट का लीडर है। और इसके हिस्ट्री में पीछे जाए तो ये फॉर्मर किंग था गॉड वैली का। हाँ, गॉड वैली वही जगह है जहाँ पर गार्प और रॉजर ने रॉक्स डी जेबेक को हराया था और अपना शैंक्स रॉजर के क्रू को वहीं पर पेटी पर मिला था। और वन पीस फिल्म रेड में शैंक्स का जो लास्ट नेम है वो फिगारलैंड बताया है, तो क्या सेंट फिगारलैंड गार्लिंग शैंक्स का बाप हो सकता है? ये तुम कमेंट में जरूर बताना। बट इसका नेचर शैंक्स की तरह बिल्कुल नहीं है। इसका हेट फिशमैन के लिए इतना ज्यादा है कि इसने मोजोस गार्ड को एग्जीक्यूट ही करवा दिया फिशमैन को बचाने के लिए। अब भाई यहाँ पर होता है हमारा चैप्टर खत्म, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और ओडा सेंसे ने फोर वीक का ब्रेक ले लिया है।